अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैंने काफ़ी दिनों के बाद एक डिटेल ब्लॉग बनाया है जिसमें मैं आपको जो मैंने सीड्स लगाए थे उनकी डिटेल भी बताऊंगी और मैं अपने गार्डन का, अपने टेरेस गार्डन का व्यू भी दूंगी। इस साइड पे मैंने सोचा था कि मैं जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो लगाऊंगी, लेकिन अभी तक वो कोई भी जर्मिनेट नहीं किया, तो ये साइड खाली हुई हुई है। वैसे भी मैंने कुछ प्लांट्स को यहाँ से ट्रांसफ़र किया था। तो यहाँ पे मेरा कोरिएंडर है जिसे मैंने कवर किया हुआ है नेट से, और टमाटोज़ को भी कवर किया हुआ है नेट से, क्योंकि जो चिड़िएँ हैं उनसे बचाने के लिए ये ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो इसके जो लीव्स हैं वो खा जाती हैं। जितने भी इसके जो छोटी छोटी सी कोम्पलें जो निकल रही होती हैं, स्पेशली उनको तो वो बिल्कुल भी नहीं छोड़ती। तो धनिए की सेफ्टी के लिए मैंने इसे कवर किया हुआ था। इसमें मैंने टमाटोज़ लगाए थे, जिसमें से ये दो प्लांट्स जो है वो मैंने उसमें ट्रांसफ़र किए थे और दो इसमें ही थे। जो प्लांट हरे धनिए के साथ रह गया, मुझे लगता है कि इस पर वाइट फ्लाई ने अटैक किया है। मेरा ख्याल है कि मैं ये ज़ाया कर दूँगी, क्योंकि मेरे पास ये माशाल्लाह से अच्छे सेहतमंद प्लांट है टमाटो के। ये मेरा पुदीना है जो काफ़ी देखें हाली हाली सा हो रहा है क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है। सर्दियों में पुदीने की ग्रोथ काफ़ी स्लो हो जाती है, इसकी पत्तियाँ छोटी छोटी सी हो जाती हैं। इन टमाटो के प्लांट्स को मैंने धनिए से इसमें रिपोर्ट किया था और ये अल्हम्दुलिल्लाह से काफ़ी हेल्दी हैं। ये सीड्स जो थे मैंने आम घर में जो टमाटोज़ आते हैं उसमें से लेके ही लगाए थे। ये जो मेरे जो प्लांट्स हैं ये टमाटोज़ के, ये भी मैंने उन्हीं सीड से लगाए थे। मैं बाज़ार से कोई भी इसके लिए स्पेशल सीड नहीं लेके आई। तो जो लोग ये कहते हैं कि आप अच्छे वाले सीड्स लगाएं प्लांट्स के लिए, तो जस्ट मुझे लगता है कि मार्केटिंग के लिए कहते हैं, क्योंकि मैंने ऑनलाइन भी मंगवा के देखे हैं अब सीड्स, तो उनका बिल्कुल भी अच्छा रिज़ल्ट नहीं है। उससे बेहतर रिज़ल्ट यही है कि आप खुद से जो सीड्स होते हैं उन्हें ड्राई करें और लगा लें। ये सीड्स जो हैं ये मैंने वैसे जो इस टाइम टमाटोज़ के लगाए थे ये फ़्रेश थे, और इस साइड पे भी मैंने यहाँ पे सीडलिंग ट्रे में भी लगाए थे। इसमें मैंने वो जो ऑनलाइन सीड्स मंगवाए थे वो इसमें मैंने लगा के देखे थे। 2 से 3 दफ़ा मैंने सीड्स लगाए थे फ्लावरिंग प्लांट्स के, जिनमें से कोई भी जर्मिनेट नहीं किया। और इसी में मैंने ये हरा धनिया लगाया है, ये टमाटो के सीड्स लगाए और हरी मिर्चों के सीड्स भी लगाए हैं। हरे धनिया की जर्मिनेशन आप देख रहे हैं और ये टमाटो की जर्मिनेशन ये 1 से 2 दिन में हो गई थी। बस अभी तक हरी मिर्च की जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हुई, इंशाअल्लाह ताला वो भी हो जाएगी। इसके बाद ये मेरा स्नेक प्लांट है, ये टेढ़ा हो रहा है और इसके टेढ़े होने की वजह भी मैं भी आपको दिखाती हूँ। और ये प्लांट मैंने अंदर रखा हुआ था और काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा था, जबकि ये बच्चों ने इसको खींच खींच के इसको ख़राब कर दिया तो मैं बाहर ले आई। ये टेढ़े होने की वजह जो है इसमें ये नई शूट्स आ रही हैं, तो जब ये आ जाएंगी थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर मैं इसकी रिपोर्टिंग करूँगी। कोशिश करूँगी कि रिपोर्टिंग करते उसका ब्लॉग बनाऊँ और आपसे शेयर करूँ। यहाँ पीछे गमलों में मैंने हरी मिर्च के सीड लगाए हैं, शिमला मिर्च के सीड्स लगाए हैं और करेले के लगाए हैं, और ये सब फ्रेश हैं।
सिर्फ करेले के जो सीड्स हैं वो मैंने ड्राई किए हुए थे खुद से घर में और वो लगाए हैं मैंने। करेले के कुछ सीड्स मैं पहले भी लगा चुकी हूँ और उनकी अच्छी जर्मिनेशन हुई थी और प्लांट्स भी काफ़ी अच्छे बने थे, जो कि मैं गिफ्ट कर चुकी हूँ। और अब मैंने दोबारा से करेले के सीड्स लगाए हैं। मौसम चेंज होना स्टार्ट हो गया और जल्दी ही बारिशें स्टार्ट होने वाली हैं। आज काफ़ी ज़्यादा गहरे बादल हैं। I hope कि बारिश ना हो, क्योंकि अगर बारिश हो गई तो मैंने जो भी सीड्स लगाने हैं वो मेरा काम बीच में ही रह जाएगा। सब्जियाँ लगाने के लिए जो मैंने मिट्टी मंगवाई है वो अभी तक पूरी नहीं आई, हाफ आई थी और अभी मुझे इसमें खाद भी मिक्स करनी है। खाद के लिए मुझे काउ डंग चाहिए, वो भी मेरे पास ख़त्म हुआ हुआ है। अभी जो मिट्टी मैंने पालक ग्रो करने के लिए यूज़ की है इसकी डिटेल भी मैं आपको दे दूँगी। अब यहाँ से मैं आपको अपने छत पे लेके चलती हूँ और ये हम छत पे पहुँच चुके हैं। ये मिट्टी जो है मैंने पुराने गमलों से निकाल के इसको धूप लगाने के लिए इसे बिखेरा हुआ था छत पे। और ये जो बैग्स रखे हैं इसमें रिवर सैंड है, इसकी भी मैं आपको डिटेल दूँगी। यहाँ पे इस बास्केट में मैंने पालक लगाई थी और ये पालक जो है तीसरे दिन इसने जर्मिनेशन स्टार्ट कर दी थी। मैंने ये नेट इसलिए लगाई हुई है ताकि इसको चिड़ियों से बचा सकूँ, क्योंकि हमारे घर में बहुत चिड़ियाँ आती हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि इसकी जर्मिनेशन अच्छी काफ़ी हुई है, पर ये 90% के बजाय 50% जर्मिनेट की है अभी तक। उसमें काफ़ी ज़्यादा ये जड़ी बूटियाँ भी निकल आई हैं जिन्हें मैं निकाल दूँगी। इनके पत्ते जो है मुझे पालक के पत्तों से मुख्तलिफ लग रहे हैं, इस वजह से मैं इनको निकाल के फेंक दूँगी ताकि मेरी पालक अच्छी तरह से ग्रो कर सके। इसके अलावा मैंने इसमें हरी प्याज के सीड्स भी लगाए थे और मैंने थर्ड टाइम लगाए थे और एक सीड की भी जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हुई। ये भल मिट्टी है जिसे लोकली पसरा भी कहते हैं, बालू मिट्टी भी कहते हैं और रिवर सैंड भी कहा जाता है। और मैं अब आपको अपना हरी मिर्च का पौधा दिखाती हूँ। ये तकरीबन 6 से 7 इंच का हो चुका है और इसे मैंने एक क्रेट में लगाया हुआ है। ये क्रेट मैंने नीचे टेरेस गार्डन पर रखा हुआ था और वहाँ से मैं इसे ऊपर लेके आई हूँ। इसमें भी मैंने हरी प्याज के सीड्स लगाए थे, जिसमें से एक भी सीड ने जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं की। मेरी हरी मिर्चों की बाकी सीडलिंग्स को चिड़िया खा गई थी, सिर्फ एक यही प्लांट बचा था। अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी हेल्दी है। इसकी मैंने टॉप की जो ऊपर से टहनी थी उसे मैंने पिंच कर दिया था और अब आप देख रहे हैं कि ये जगह जगह से इसकी शूट्स जो हैं वो निकलना स्टार्ट हो चुकी हैं। अब ये प्लांट जो है काफ़ी बुशी हो जाएगा और इस पर इंशाअल्लाह ताला काफ़ी ज़्यादा हरी मिर्चें लगेंगी। अब चलते हैं दूसरी बास्केट की तरफ, जिसमें मैंने सॉइल पहले से ही रेडी की हुई है और इसे मैंने ये पानी दे लिया था ताकि ये मिट्टी जो अच्छी तरह से गीली हो जाए। सबसे पहले मैं इसमें ये मेथी और ये चुकंदर के कुछ सीड्स लगाऊंगी ताकि मुझे इनकी जर्मिनेशन का पता चल सके। मेथी के सीड्स जैसे कि आप देख रहे हैं ये बारीक बारीक से होते हैं और इनको मैं सारे पे अच्छी तरह से फैला दूँगी। यहाँ पे मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगी, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको मेथी और मेथरे की पहचान नहीं है, क्योंकि मार्केट में भी जब आप मेथी लेने जाते हैं तो वो आपको मेथरे दे देते हैं मेथी कह के, और पहचान ना होने की वजह से लोग उसे ले लेते हैं। मेथरे के जो पत्ते होते हैं वो बड़े होते हैं और मेथी के पत्ते छोटे होते हैं और ज़्यादा कड़वे होते हैं, जबकि मेथरा जो होता है वो इतना कड़वा नहीं होता। और जो मेथरे के बीज होते हैं वो हम अचार में यूज़ करते हैं, बघार देने में यूज़ करते हैं, जबकि मेथी के बीज बहुत बारीक बारीक से होते हैं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं, दोनों बीजों को भी मैं आपको एक साथ दिखा दूँगी। और जो मैंने इस बास्केट में सॉइल मिक्स तैयार किया है, सबसे पहले तो मैंने इसमें खुश्क पत्तों को बिछाया था, उसके बाद मैंने ये रिवर सैंड है वो डाली थी और इसमें मैंने सिर्फ राख डाली है और बोन मील थोड़ा सा मिक्स करके मैंने इसको रेडी किया था। और अब मैं इसमें ये आप देख रहे हैं चुकंदर की सीड्स भी हैं वो मैं इसमें लगा रही हूँ। ये मैं 3-4 ही पहले इसमें लगा के देखूँगी क्योंकि इन्हें मैंने अलग से लगाना है, तो ये मैं इनकी जर्मिनेशन चेक करना चाहती हूँ, इस वजह से मैंने इनको मेथी के साथ लगाया। मेथी वैसे भी 1-2 दिन में स्प्राउट कर जाएगी इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि मेथी जो है वो काफ़ी स्पीड से बड़ी होती है। इनके अलावा यहाँ मैं कुछ लहसुन की कलियाँ भी लगा दूँगी। लहसुन या प्याज साथ लगाने से कीड़े कम अट्रैक्ट करते हैं। बाकी जब ये सीडलिंग बड़ी हो जाएगी कुछ तो मैं इसमें कंपोस्ट दे दूँगी ताकि जो खाद की कमी है वो पूरी हो जाए। और इसके अलावा तब तक काउ डंग भी आ जाएगा और उसकी मैं एक लिक्विड खाद बनाऊँगी और उस लिक्विड को मैं इन प्लांट्स को देती रहूँगी ताकि ये ऑर्गेनिकली जो है ग्रोथ करते रहें। तमाम सीड्स मैं लगा चुकी हूँ। अब मैं इसे एक बारीक सी मिट्टी की तह से कवर कर दूँगी और उसके बाद मैं इसे हाथों की मदद से ही पानी दूँगी ताकि जो सीड्स हैं वो अपनी जगह से ना हिलें। लास्ट में चिकनी मिट्टी के बारे में अपना एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर करूँगी और जो मैं रिवर सैंड यूज़ कर रही हूँ उसकी भी डिटेल आपसे शेयर करती हूँ। मिट्टी जो मैंने इस्तेमाल की है इसे पाकिस्तान में तो भल मिट्टी कहते हैं, लोकली इसे पसरा भी कहते हैं। इसके अलावा इंडिया में इसको बालू मिट्टी कहते हैं और ये आपको कहीं भी कंक्रीट वालों के पास से आसानी से मिल जाएगी क्योंकि ये रिवर सैंड होती है और इसमें रेत पहले से मिक्स होती है, तो आपको इसमें रेत मिक्स नहीं करनी पड़ती। तो जो आप चिकनी मिट्टी अगर आपके पास है आप उसमें रेत मिक्स कर दें तो मेरा जो एक्सपीरियंस आज तक रहा है तो वो यही है कि आप रेत तो मिक्स करके बना लेते हैं मिट्टी, लेकिन कुछ अरसे के बाद अगर उसमें चूंटियाँ वगैरह चली जाएँ तो वो आपकी मिट्टी और रेत दोनों को अलग अलग कर देती हैं, जिसकी वजह से मिट्टी जो है वो काफ़ी सख्त हो जाती है और जो हमारे प्लांट्स हैं उनकी जो जड़ें हैं वो अच्छी तरह से फैलती नहीं और वो ड्राई होना स्टार्ट हो जाते हैं। यही वजह है कि जब आप नर्सरी से कोई प्लांट लेके आते हैं तो इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है क्योंकि नर्सरीज़ में रिवर सैंड यूज़ की जाती है और प्लांट्स को उनके मुताबिक इन्वायरमेंट दिया जाता है, जिसकी वजह से बहुत अच्छी तरह से ग्रो करते हैं। और लास्ट में सिर्फ मैं आपसे इतना कहना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी ये छोटी सी काविश पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट किसी अच्छी ब्लॉग के साथ फिर आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।